कि नमस्कार दिस जाजुन और विलकम टू स्टड़ी नाइंटी वन बच्चों आज जो हम बात करने वाले हैं 2018 के पीवाईपी पर बात करेंगे सो हम लोग 2018 का जो previous year का question है वो solve करने वाले हैं आप देखो किस तरीके के question 2018 के paper में पूछे गए वो आज हम देखेंगे तो देखें रीजिनिंग के इस session में बहुत ही अच्छे question आपको देखने को मिल रहे हैं आप यहाँ पर ध्यान दीजिए कि जो question पूछे जा रहे हैं आपसे जो पूछे गए हैं आज तक exam में उसी के pattern पर SBI कुछ question पूछता है आपसे तो अगर आप पूरे previous year का analysis करते हैं तो आपको बहुत help मिलने वाली है तो चलिए पहले question की तरफ चलते हैं तो पहला question आप देखो यहाँ पर जो लिया गया है वो question जैसा कि मैंने आपको पहले भी बताया है कि जो question पहला question खास करके जो मिलता है exam में वो खास करके setting arrangement, puzzle इसी से related जातर होता है अब देखो इसका एक reason यह भी हो सकता है कि आपको पहला question से बहुत लोग घबरा जाते हैं कि हाँ बड़ा सा question मिल गया फिर इसके बाद वो कहीं न कहीं उनको problem phase करनी पोड़ी तो बट आपको ऐसा नहीं करना है आपको question को phase करना है अब यहाँ पर point यह भी है कि क्या हम question को skip ना करें लेकिन बिलक question जादा होते हैं तो simple सी बात है कोई 100% question तो करता नहीं है ठीक है तो आप यहाँ पर question को अभी यहाँ पर हम लोग करने वाले हैं one by one हम लोग question को करेंगे फिलाल question आपको आना चाहिए question की priority आप set कर लो कि किस तरीके से question हमें करना है कौन सा पहले करना है कौन से बाद में करन यह आपको पता होना चाहिए तो पहले question को हम लोग solve करते हैं ठीक है देखो पहले question को में करते हैं question में करा company a b c company a b c देखो आप यहां पर जो company है कौन सी company है तो भाई a b c company है ठीक है वो क्या काम कर रही है printed different number of books कहरा कि different number of books different years अलग अलग सालों में अलग अलग नंबर की किताब में अलग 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 नंबर में किताब में चापता है राइट आगे question में कह रहा है यह दोखो इयर्स दिये गए है पांच शालों में वो अलग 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 number of books print करता है तो आप दोखो number of books भी यहां पर दिया हुआ है कितने है 66 है कहीं पर तो यह कोई sequence में नहीं दिया बड़ sequence में जो चीजे मिलती है अब यहां पर point यह है कि जब भी आपको year पर question दिया जाए या day, date, month पर question दिया जाए तो वो एक sequence में ही होता है तो पहले आपको उसी को arrange कर लेना है तो हम भी यहां भी वही काम करने वाले हैं सबसे पहले हम क्या करेंगे सबसे पहले हम जो year यहां पर दिया गया है उसको mention कर लेते हैं देखो year जो दिया गया है 1947 पहले दिया गया फि तो देखो हम वही पहले mention कर लेते हैं फिर दिया गया 1987 दिया गया फिर इसके बाद 1998 दिया गया फिर 2000 दिया गया यह year दिया गया था तो जो हमने यहां पर mention कर लिया है अब यहां पर ध्यान देना अब number of books भी होगा ठीक है number of number of books तो number of books जो दिया होगा वो भी हम यहां mention करेंगे ठीक है number of books को भी हम mention कर लेंगे यहां पर कुछ इस तरीके से आप बना लोगे अब जरूरी नहीं है कि exam में आप इस तरीके का बनाओगे क्योंकि exam में time की कमी रहते तो आप इस तरीके से बनाने की जरूरत नहीं है अब आप देखो question में क्या कह रहा है जो जो कह रहा है वैसे वैसे हम यहां पर फिल करते हुए चले जाएंगे आगे question में एक बात और कह रहा है की which is not 47 वह 47 नहीं होना चाहिए तो आपका मिल रहा है अगर आप देखो तो एक मिल रहा है यहां पर 47 और दूसरा मिलना है 87 तो सक्टन्य क्या सेभव के 47 नहीं होना चाहिए फिर कौं कर नहीं होका यहा पर самी होका तो इसका मतलब 66 बुक का प्रिंट कब करवाएंगे 1987 में प्रिंट करा दिया गया होगा 1987 में चलो यह चीज तो clear होगी आगे question में क्या कह रहा है आगे question में कह रहा है कि हाँ आगे कह रहा है कि बुक प्रिंट इस 1947 is 10 less than that print in 1987 आप देखो वह कह रहा है कि जो बुक आपका 1947 में प्रिंट होगी वह 1987 से 10 कम होगी राइट 1987 से 10 कम होगी आप देखो यहां पर हम क्या करने वाले हैं तो 1987 में 66 बुक प्रिंट हुई है इसका मतलब 1947 में 10 माइनस कर दो यानि 56 बुक यहां पर होगी कितनी बुक होगी तो 56 होगी आगे देखो कुशन में क्या कह रहा है क्या रहा है क्या तो 59 बुक्स वर प्रिंटेड अब यहां पर ध्याँ रखना question में कहा रहा है 61 book जो print हुई है उसके पहले कभी भी 59 book print होगी तो भाई देखो उसके पहले कभी 59 book print होगी बट एक और condition दिया है यहां पर कहा रहा है but not immediate before तो 59 book जो है वो print होगी पहले कब से 61 के पहले होगी बट यहाँ पर तुरंत पहले हो मतलब तुरंत पहले हो ऐसा जरूरी नहीं है वो कह रहा है कि not immediate before not immediate before तो not immediate before कह रहा है not immediate before होना चीए अब यहाँ पर जड़ा सोचो इसका मतलब minimum इनके बीच में तो एक तो होने ही होने हो बट एक होंगे योंगे ऐसा हो सकता है अब यहाँ पर आगे the number of books printed in 2002 is two more than that printed in 1998 अब उज़रा यहाँ पर सोचो तो यहाँ पर तुरंत पहले नहीं होगा तो अब क्या पर होगे 61 अगर आप यहाँ रखोगे तो 59 इधर नहीं होगा तो 59 किदर होना है तो 59 यहाँ होगा simple आपे समझना है कि 59 शोर है कि वो यहीं होगा 59 यहाँ पर शोर है कि वो कहां होना है वहीं होना है क्योंकि 61 से पहले है अब 61 आप सोचोगे यहाँ होगा कि यहाँ होगा बट यहाँ पर एक point दिया गया है अब यहाँ जितना प्रिंट हुआ उससे दो जादा है ठीक है उससे दो जादा है अच्छा आप ध्यान देना उससे दो जादा है क्या ऐसा करोगे अब देखो एक तो 61 होगा इसमें क्या होगा 61 अगर आप 61 में से 2 माइनस कर दो मालो के आपने कहा कि यहां पर कहा रहा है कि the number of books printed in 2002 आपने सोचा कि चलो बाई 2002 में हम 61 को रख देते हैं ठीके कहा रहा है कि is more than कहा रहा है कि is more than that printed in 1998 अब ध्यां रखना यहां पर क्या होगा अब यह आप सोचोगे कि अगर इसको यहां रखोगे यहां 61 नहीं होगा इसका मतब 61 को आप यहां रखो और इससे 2 जादा यहां रख लो 2 जादा यहां रखोगे तो यहां कितना आ जाएगा 63 आ जाएगा कितना जाएगा 63 आ जाएगा अब देखो यह condition फुलफिल हो रही कि नहीं हो रही है कह रहा है कि the number of books printed in 2002 is more than that printed in 1998 तो देखो 1998 में जितना print हुआ है उससे 2 जादा 2002 में print हुआ है तो भीया condition यहां पर बिलकुल फुलफिल है अब आजाओ देखो condition पूरी पूरी फुलफिल है अब हम आजाए question की तरफ पहला question जो यहां पर दे रहा है देखो आप पहला question जो यहां पर हमको मिल रहा है वो क्या कह रहा है कह रहा है कि harmony books were printed in 1947 1947 में कितनी किताबे print हुई तो कितनी किताब print हुई बाई बताओ यहां पर 47 में 56 कितनी हो गई तो 56 यहां पर option ए क्या हो गया correct हो गया चलो दूसरे question पर आओ दूसरे question में कह रहा है कि 1956 और 2000 2002 में छपी पुस्तकों की संख्या के बीच अंतर क्या है what is the difference between the number of books printed in 1956 and 2002 तो भाई देखो 1956 और 2002 के बीच जो छपी है पुस्तके उनके बीच अंतर हमें बताना है किसके किसके भी 56 और 2002 के बीच तो देखो 56 में कितनी है तो 59 और 2002 में कितनी है 63 तो difference बताओ कितना है तो difference इधर निकल के आ रहा है 4 कितना निकल के आ रहा है 4 तो difference अगर 4 है तो option में हमें 4 मिल गया और यह हमारा क्या हो गया answer हो गया right चलो next question पर आओ, कह रहा है कि कितने वर्षों में मुद्रित पुस्तकों की संख्या 1998 में मुद्रित पुस्तकों से अधिक है, वहीं कह रहा है कि in how many years the number of books printed are more than that printed in 1998, तो देखो 1998 अब यहां पर point आप समझना, ठीक है, कि कह रहा कि कितने वर्षों में मुद्रित पुस्तकों की संख्या 1998 में मुद्रित पुस्तकों की संख्या से अधिक है, तो देख लेते हैं कितने में, भाई 1998 से अधिक कितने में हैं, देखो 1998 में है 61, ठीक है, 61 से ज़्यादा कौन है, तो 163 है और 166 है, तो कितने हैं यह 2 साल ह है जिसमें 1998 से जादा हैं तो आंसर क्या बनेगा आंसर बन जाएगा आपका 2 तो देखो यहां पर 2 है क्या तो दो मिल गया इसका मदब answer क्या हो गया अब देखो next में आ जाओ next में कहा रहा है यहां पर question पर किसी सब्ध question अभी देखो question change हो गया ठीक है तो देखो question किस पर based है वो वाले question पर हम लोगों ने कर लिया है उस पर three question थे तो अभी next question पर आ जाओ इस next question में अगर आप ध्यान से देखे देखे question में क्या दिया हुआ है एक आपका word दिया हुआ है उस word से हमें क्या करना है पहला छठा आठ्मा और नवे अच्छर से प्रतेक अच्छर का सब्द में एक बार उपयोग करके कितने शब्द बनाए जा सकते हैं तो मैं इधर वहां से निकाल करके लेटर लिख दे रहा हूँ आप जल्दे से मुझे आंसर करके बताओ कि कितने बनने वाले हैं तो मैं पहले निकाल के रख देता हूँ फिर आप आंसर करिएगा पहला हो गया यह दूसरा है तीसरा है चौथा है पाँचमा छठा सातमा आठमा नौमा दसमा और इग्यारमा तो देखो पहला वाला कौन है पहला है आपका ए ठीक है आप देखो छठा कौन सा है तो छठे पर आएगा भाई ठीक है और आठमे पर कौन आएगा तो आठमे पर आएगा पी आठमे पर कौन आएगा पी आएगा ठीक है अच्छा 9 में पर कौन आएगा तो 9 में पर आएगा A 9 में पर कौन आएगा तो A आएगा ठीक है एक बार देख लो आप तो पहले पर कौन है E है ठीक है और पहले के बाद छठां आया है तो 6 पर कौन है तो 6 पर है भई देखो C है ठीक है 1, 2, 3, 4, 5, 6 C है वो भी मैंने मेंशन किया है और देखो इसके बाद 8 है तो 8 में पर कौन आ रहा है ठीक है 6 के बाद 7 और 8 पी आया पी भी हमने लिखा है फिर इसके बाद आप देखो 9 में पर कौन आएगा तो 9 में पर आएगा A वो भी मैंने लिखा है वह आप जल्दी से आंसर कर दो कितन बनने वाले हैं, ठीक है, आंसर कर दो, ठीक, चलिए, ठीक है, देख लो, आप कितने बनने वाले हैं, तो, अगर हम यहाँ पर बना रहे हैं, ठीक है, तो, देखो, सी से अगर हम इस्टार्ट करें, तो, सी, ए, पी, ए, राइट, केप, एक तो यह बन रहा है, राइट, और दूसरा आप बनाओगे, तो आप क्या बनाओगे, पी, ए, ए, सी, राइट, ने, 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 आप यह बनाओगे, पी, ए, सी, इ, बना लो, ठीक है, पी, ए, सी, राइट, तो, यह दो वर्ड तो अभी दिख गए, और देखो, कोई बन रहा है क्या, ठीक है, दो वर्ड बन के और कोई बन रहा था, और कोई नहीं बनेगा, राइट कितनी बन रहे हैं यहां पर तो टू वर्ड यहां पर बन रहे हैं राइट देखो आप फिर आंसर क्या होना चीविए आंसर तो यह टू हो गया ठीक है और कोई नहीं बन रहा है इसमें तोड़ा सोचनी की जरूबत होती है ठीक है और देखो जब खास करके ऐसा पूछ ले कि व पूछले कि हाऊ मिनी वर्ड राइट वो अलग बात है कि एक को एक की बार यूज करना ए उसको दो बार यूज नहीं करना है लेकिन फिर भी इसमें इस इस question को बहुत clear होईएगा तभी आप करिएगा बहुत clear होईएगा तभी करिएगा जैसे कि देखो मैंने भी सोचा बहुत फिर उसके बाद मुझे दो मिल रहा है मुझे लग रहा है कि सके लाओ और नहीं मिलेगा बिलकुल यहां पर answer क्या होगा यहां answer बनेगा two right चलो next question पर बाएं से दाएं वर्ड माला करम में इस प्रकार बेवस्थित किया गया है कि पहले शोरों को उसके बाद बेंजनों को बेवस्थित किया गया है तो बेवस्था के बाद you और आर के बीच में कितने अच्छर है right तो भी देखो यह question का answer तो आप कर सकते हो पहले हमको देखो लगाना है alphabetical राइट बट यहाब ध्वाबि ध्यान दो कैसे लगाना है पहले आप वोवल को लगाओगे फिर इसके बाद consonant को राइट यही तो गह रहा है पहले कैसको लगाना है पहले लगाना है स्वर को किसको स्वर को उसके बाद बेंजन को ठीके पहले वावल फिर कौन सुनेंट तो देखो इसमें वावल कौन कौन से है देखो जो वर्ड है वहाँ पर वर्ड जो दिया गया है F I Z एक हमें ये वावल मिल गया ठीक है और दूसरा वावल ये है तीसरा वावल ये है तो पहले वावल पर आप ध्यान दो तीन वावल मिल गये तीनों को अलफा वेटिकल ओर्डर में लगाएंगे तो सबसे पहले मिलेगा हमको E फिर आएगा I फिर आएगा U तो हमने इन तीनों को अलफा वेटिकल ओर्डर में लगा लिया चलो फिर इसके बाद आप देखो फिर इसके बाद जो कॉंसोनेंट है उनको हमें लगाना है तो कॉंसोनेंट बचे तो वागी कॉंसोनेंट है ये हटा दो आप ये भी अटा दो ये भी ठीक है तो इसके बाद जो आने वाला है वो आएगा यफ कौन आएगा यफ फिर उसके बाद यफ को भी हमने कर लिया फिर इसके बाद आएगा जी तो भाई जी को भी हमने लिख लिया फिर उसके बाद कौन आएगा फिर आएगा आर फिर आएगा यस तो हमने alpha vertical order में बिल्कुल लगा लिया है पहले हमने किसको लगाया पहले हमने wobel को लगाया फिर हमने consonant को लगाया चलो ठीक है इस question में पूछ रहा था U और R के बीच में कितने होंगे तो U और R के बीच में कितने हैं ये देख लो तो U है और R है उसके बीच में आएंगे दो उनके बीच में कितने आ रहे हैं तो देखो ये बिल्कुल common sense पर question है ये question आप कर सकते हो ये question बहुत easy तरीके से आप कर सकते हो चलिए next question पर आजाईए next question number से related है ठीक है तो देखो आप इसमें क्या करना है फड़ाबड answer आप कर दीजिए इसको कह रहा है कि यदि संख्या 3,9,6,8,2,1,4,7 में परतेक अंक में एक जोडा जाए परतेक अंक में एक जोडा जाता है जो 5 से कम है किस से कम है? 5 से कम है इसी साथ में आप कर लो पांच से कम वाले जो होंगे उसमें एक जोड़ दो आप देखो पांच से कम ये है एक जोड़ोगे तो दो हो जाएगा ये भी है तो तीन हो जाएगा ये भी है तो पांच हो जाएगा ठीक है ये भी है तो चार हो जाएगा एक sum में जोड़ना है जो 5 से कम थे simple है इसका मतलब है कि आगे कह रहा है एक घटाया जाता है जो 5 से अधिक है तो घटा दो मतलब माइनस करना है माइनस करोगे 8 हो जाएगा माइनस करोगे 5 हो जाएगा 7 हो जाएगा और इधर क्या हो जाएगा भाई तो six हो जाएगा question पूछ रहा है बनी संख्या में कितने अंक दोहराया जा सकता है यहाँ पर पूछ रहा है repeating in the number thus formed right तो repeat कितने कर रहे होंगे ठीक है यह पूछ रहा है how many digits how many digits तो कितने repeat कर रहे हैं तो आप देख लो कितने repeat कर रहे होंगे तो कितने repeat कर रहे हैं four five 5 एक5 रहे है जो repeat कर रहे है और को तो repeat कर रहा है केवल कौन repeat कर रहे है five रबीट कर रहily stronger अगर five repeat कर रहा थो κάए tutto one क्या आएगा वन तो यहांपर यहाँ आ गया वान आगए option by आपका correct हो गया केवल एक रही repeat कर रहा है ठीक है चलो next आजाओ next question जो लिया गया है यहाँ पर तो देखो आप यहाँ पर blood relation से यह question लिया गया है और question में कह रहा है कि देखो all the given member belong to the same the same the family कह रहे कि J is the brother of your जरह हम देख ले हाँ यही solve कर देते हैं ठीक है कह रहा है all the given member belong to the same the family ठीक है एक ही family से आते हैं आगे कह रहा है कि J is the brother of your देखो आप क्या कह रहा है कि J is the brother of your तो हमने बना लेना है simple कि J जो है वो brother है ध्यार रखना यहाँ पर अगर मैं plus बना रहा हूंगा इसका मतलब यह क्या है यह एक male member है राइ female है ठीक है यह आपको ध्यांट रखना है एक बात और ध्यांट रखनी है अगर मैं equal यह साउन पनाओंगा इसका मतलब यह spouse की बात करा इसowan प्क्या है husband贼ार वायव की किसकी बात करेगा यह parents और child की बात करेगा the parents हमेसा generation में उपर होंगे चाइल्ड हमीशे जनरेशन में नीचे होंगे पैरेट्स और चाइल्ड का जो एक्जामपल है वो समझो तो फादर और सन, फादर और डाटर, मदर और सन, मदर और डाटर राइट? तो यह होगा इनका हम यूज करने वाले हैं अगर हम यहां कर रहे हैं तो आपको समझना है अब देखो कहीं कहीं मेल और फिमेल के लिए सरकल और ट्राइंगल का यूज किया जाता है बट आपको कोई प्रॉब्लम नहीं है यह जल्दी बन जाएगा यह बनाओ आप जे इस दा ब्रेदर ओफ यल जे जो है वो किसका इकलोता बेटा है भाई तो आर का इकलोता बेटा जैसे इसने बोला यह इकलोता बेटा है इसका मतलब यह कौन होगी उसकी डाटर होगी आर की कौन होगी यह डाटर होगी आगे कह रहा है कि डबलो इस दा फादर इला आफ यल w is the father in law of hell देखो w is the father in law of hell देखो father in law कौन होगा spouse का जो father है तो इसका मतलब इसकी साधी हो गयी है ठेके अब ये एक पुरुष होगा एक मेल होगा और इसका जो father है वो कौन है w है it means w is the father in law of hell राइट आगे देखो question में क्या कह रहा है W is the father-in-law of L आगे कह रहा है कि D is the maternal grandfather of P D is the maternal grandfather of P देखो जो D है मैं ऐसे बना लेता हूँ देखो जो D है वो maternal grandfather है किसका P का maternal grandfather का मतलब एक तो ये mail होगा maternal grandfather किसका है तो भाई P का है इसका मतलब P के maternal grandfather बोलते है नाना जी इसका mother's father माता जी के पिता जी तो देखो ऐसे mother's और father तो अब बड़ एक और condition यहाँ पर दिया है कह रहा है कि who who मतलब कौन तो P P is a male P एक क्या है? male है तो भाई ठीक है कोई बात नहीं है P क्या है? एक male है चलो ठीक है अभी यह देखो इससे relate नहीं कर रहा है इसलिए मैंनों यहाँ पर रखानी फिलाज एक ही family में है तो एक ही family में है तो आगे चलके हम connect करेंगे आगे जो question में कह रहा है आगे जो question में कह रहा है कि वो कह रहा है आप ध्यान दो कह रहा है कि Q is the only son of W is the grandfather of यन W किसका grandfather है यन का इसका मतलब है कि यन तो इसी का ही संतान होगा संतान बोले तो child ठीक है इसी का child होगा W is the grandfather of यन हमने बना लिया आगे कह रहा है कि C is the daughter of कौन है यन C is the daughter of यन तो देखो C जो है वो daughter है किसकी daughter है और किसकी daughter है ये यन की daughter है इसलिए मैंने वहाँ पर minus बनाया C is the daughter of यन तो बन गया ये perfect अब इसको हमें इधर connect कराना है देखो ये तो एक लौता बेटा है ठीक है अब यहाँ पर ध्यान रखना अब इनको हम कहां रखने वाले है इनको हम कहां रखने वाले है जबकि ये कौन है ये P की mother है अब mother का roll इसमें कौन कर रहा है तो ध्यान रखना ये कर रहा है तो simple आप क्या करने वाले हो simple आप क्या करोगे आप कहोगे कि भाई देखो P जो है ना वो इसी का बेटा होगा P किसका बेटा होगा इसी का बेटा होगा और अगर इसका बेटा है इसका मतलब ये दोनों कौन होंगे sibling होंगे दोनों के माता पिता तो एकी है ठीक है अब यहाँ पर ध्यान रखो ये D जो होगा उसको कहां ले जाओगे आप अब ध्यान देना अब यहाँ पर बिल्कुल हम लोगों ने confirm कर लिया है यह हमने family tree ड्रॉ कर ली है तो अगर यह family tree ड्रॉ हो गई अब आजाओ देखो answer यहाँ पर क्या बनने वाला है answer क्या बनने वाला है तो answer क्या बनने वाला देखो अब यहाँ पर question में करा how yel is related to c यह how yel is related to c तो जो yel है वो c का कौन है तो जो yel है वो c का कौन है तो ध्यान रखो c के parents के parents में आ रहा है और यह female है it means यह क्या होगी grandmother होगी कौन होगी yel जो है वो c की कौन है grandmother है तो grandmother इसमें दिया option में नहीं दिया तो आप लगाओ none of these, क्या लगाना है, none of these लगाना है, next question पर आजाओ, कह रहा है कि P यन से किस प्रकार संबन्दित है, how is P related to yen, तो देखो P का yen से क्या संबन्द है, P का, ये जो P है, वो yen का कौन है, तो वह सिंपल है, sibling में आएगा, इसका मतलब ये male है, एक brother होगा, इसके gender से नहीं मतलब है, P क्या हो जाएगा, brother होगा, P is the brother of yen, brother का option मिल रहा है, यहाँ पर मिल रहा है, तो आप लगाओ, ये option C क्या हो गया, correct हो गया, चलिए next question पर आजाईए, तो next question यहाँ पर मिल रहा है किस से, ये direction का question है, next question किसका है, direction का, तो चलो, इस question को try करते हैं, हाँ, same है, same, ठीक है, चलिए, question में कहा रहा है कि point U is 10 meter north of point Q, तो भई बना लो यहाँ पर, देखो क्या कहा रहा है, point U is 10 meter north of point Q, तो पहले point Q को बनाओ आप, और कितना north में है, तो ध्यान रखो, 10 meter north, north हमेशा उपर होगा, आपको ये point ध्यान रखना है, उपर north, नीचे south, right में, east, left में west हो जाएगा, ठीक है, तो देखो 10 meter north पे कौन है, तो U है, ये भी बना लो, कौन हो गया, U हो गया, आगे कह रहा है कि T, point T is 10 meter east of point U, U के east में जाओ 10 meter, कितना, 10 meter, कौन मिलेगा आपको, तो मिल जाएगा आपको T, कौन मिल गया, T मिल गया, ठीक है, आगे कह रहा है, point S is 15 meter south of T, तो T के south में जाएगे 15 meter, T के south में 15 meter जाना है, अच्छा अभी बताओ हम कितना गये, तो 10 गये है, तो 5 और चले जाना है, कितना, 5, चलो इतना मालो 5 हो गया, ये हो गया, पंदरा, अच्छा साथ में में इसे divide करने तो ज़्यादा अच्छा रहेगा, मालो यहाँ एक point हो गया, आच्छा इदर कॉन आएगा, तो भाई, कॉन आएगा, देखो आप, तो यहाँ आएगा, यहाँ पर जो आया है, वो कॉन आया, यहाँ तो यह 10 और यह 5 और यह point yes हो गया, कॉन हो गया, point yes हो गया, आगे question में कहारा है, point P is 20 meter south of Q, 20 meter south of Q, Q के south में जाना है, कितना जाना है, तो 20 meter जाना है, ठीक है, Q के south में जाना है, कितना जाना है, 20 meter जाना है, ठीक है, यहाँ पर Q हम लिख देते हैं, क्योंके south में जाना है 20, अभी देखो, हम कितना चले गए, तो अभी चलेगे 5, कितना चलेगे 5, और हमें 15 और चले जाए तो कितना हो जाएगा, यह हो जाएगा 20, हो जाएगा, यह मैं अलाग अलाग इसलिए कर रहा हूँ, क्योंकि आगे चलके हमारे लिए थोड़ा यह easy हो जाएगा, ठीके, अब यहाँ पर अगर मैं 15 मिटर चला आय जहां रखना, यहां से तो बेस हो गया, कितना हो गया 20, अच्छा जब मैं बेस आया, तो आगे यहां पर कौन मिलेगा हमको, तो हमें मिल जाएगा P, वही बोल रहा है ना, P is 20 मिटर साओ तो यहां पर कौन हो गया, तो यहां हो गया P, कौन हो गया, P हो गया, आगे question में कह कर ओए है कि, पॉइन ऐख 20th, 25 definite, श्डव तो ट्रेंट अर। 25 जाना है, कितना जाना है तो यह दस है, इसके पहले इधर तो अभी पर Christ जाना है, तो अभी आप कितना चलेगा तो तु यह आपको ध्यां रखना है, ठीके, तो बहाई इसके आगे 15 और चले जाओ, अप 15 और चले गए तो कौन मिलने वाला है तो हमें मिलने वाला है यहां पर R मिलने वाला है कौन मिलेगा तो R तो यहां पर कौन हो गया R 25 मिट्र इस्ता पॉइंट टो पंद्रा और दस कितना हो गया 25 हो गया आगे कह रहाом point L is 15 मिट्र इस्ता point yes इस पॉइंट येस के East में जाना है तो इस तो इधरी यह ठीक है महां भी जा रहे तो यहां भी जाएंगे कितना जाना है दिया रखो तो कितना जाना है पंधर मिन्टर जाना है राइट इस 15 मिटर अप तो 15 मिटर इस देखो 15 यह भी है ठीक है यह दोखो यह थोड़ा help कर रहा होगा आपको ठीक है तो 15 मिटर आप चले गए और कौन मिलेगा आपको टो enjoy point year मिलेगा दोखने होगा आगे कह रहा है कि point यं इस है और पी और यंज़ार यू और पी के बीच में कौन होगा यू और पी को पहले देखो कहां पर है यू और पी तो दिखो भई यू और पी कहा है तो पी तो हमको इधर मिल गया ठीक है और यू कहा है यहां मिल गया यू और पी के बीच में होगा अभी काउंट करो जरा 15 यह है 5 यह 20 और 10 यह कितना हो गया 30 का आधा कितना होता है तो 15 इसका मतलब है यहां पर कौन होगा तो यहां पर होगा यम यह मिड़ पर यह किस पर है उसले है है कर दे रहा हूं यहां आर है यहां आपका यहर है यहां आपका यहां आपका बैठा यहां कि गजता है ठीक है अभी कोई परशानी नहीं होनी चीहे हमने यहां पर जितने भी गजय अनूबर थे उनको भी σου डिवाइट कै लिख को यह बंद औरgraवल्बन नहीं यल और यल तो यहां है आर यहां है इसके बीच डिस्टेंस यह पूछ रहा है डिस्टेंस पूछ रहा है तो यह देखो यह है 15 इसका मतलब यह भी कितना है 15 तो आंसर भी कितना आ गया 15 सबको पहले ही अलग कर लोगे तो आंसर देने में कोई कल्कुलेशन आपको ज्यादा करने की जरूबत नहीं है आंसर यहां पर क्या आ गया 15 मिटर आ गया चलो नेक्स कोशन दोगो कि राइन विच डिरेक्शन इस पॉइंट टी विद रिस्पेक्ट टू पी के रिस्पेक्ट ठीक है कौन था यहां पर पी से टी बताना है पी से किसको बताना है टी को पी कहां है वही तो देखो पी यहां है और टी कहां है तो देखो पी के संदर में टी का डिरेक्शन बताना है तो सिंपल आप यह डिरेक्शन बना लो आपको पता है उपर की तरफ नौर्ट होता है और आपके right में east होता है तो north और east के बीच में क्या है north east तो answer भी हो जाएगा north east देखो किस में आ रहा है north east तो north east बने का option d में तो यह आपका हो गया answer क्या हो गया answer हो गया चलो next question देखो क्या है next question में कहा रहा है कि which of the following point are in line simple आपको समझना है कि एक line में कौन कौन से point बनेंगे तो देखो PRS पहले देख लो PRS है क्या है कौन PRS तो P यहाँ है और यहां है यह यहां नई एक point में तो नहीं है एक point में तो नहीं है Q यम यल देखो Q यम यल है क्या तो Q और YUM और YAL नहीं एक point में तो नहीं है मतलब एक seed में चाहिए हमको कैसा चाहिए एक seed में एक seed में तो नहीं है अब देखो कौन है U ST U ST देख लो भाई U ST U कहा है U और YAS T नहीं नहीं बिलकुल नहीं है U ST भी नहीं है चलो आपकी देखो कौन है यम यस यल यम यस यल यम यस यल ये बिलकुल सीध में है ध्यान रखो ये बिलकुल सीध में आपको दिख रहा होगा यम यस और यल ये बिलकुल एक सीध में ये इन लाइन है तो आंसर भी आपका क्या बनेगा यही बनेगा यम यस यॉ य्ल राइट आंसर क्या हो गा यम यस इल देखु आप अंसर क्या हो गया यह ग्रों Εवा करके बइठीन क कॉपीपेंड ले करकेणुम यहाए तो इसका मतलब है तो यहुद कॉन होगा दी ए यह पहली रों में है और फेशिंग्स नौर्थ इनका फच किदे रहा तो नॉर्थ होगा इनका फेश है नॉर्थ ठीक है आगे जो दिया गया है यह है यस टी यू एक्स वाई और जेट इनका फेस साउथ होना चाहिए बिल्कुल टू रोटू में हैं फेसिंग कि दर है साउथ है ठीक है आगे कोईशन में कहारा है कि एक एंड से किसका प्लेस जो है वो थर्ड पर होगा अब उसने बोला नहीं कि लेफ्ट एंड होगा राइट होगा हम दोनों पॉस्बिलिटी देख लेंगे पहले फिलाल इनके लिए बना लेते हैं सीटे तो देखो वान टू थ्री फॉर फाइब कितने हैं सिक्स हैं टू तो सिक्सिक्स में होंगे राइट अब इनका फेस भी आमने सामने है तो वो भी बनाई लो आप किदर है आमने सामने है आप बना लो वैसे बहुत बड़ा कोईशन नहीं है तो आप पॉस्बिलिटी चाहो तो नहीं बनाओ फिलाल बना लेते हैं आप पॉस्बिलिटी भी ब बैठेंगे कैसे बैठेंगे आमने सामने यह ऐसा से बैठेंगे ठीक है आपका केस्स बनेगा तैछा है इक तरह से E कितने पर बैठेगा ये बैठेगा आपका तीसरे पर बैठेगा और इनका face किदर है तो E का face किदर होगा North होगा तो चलो ठीक है तीसरे पर बैठेगा इसमें हम क्या करने वाले हैं दिखो आप इसमें ये जो है तीसरे पर यहां पर हमने E को बैठा लिया ठीक है इसमें इस साइट से हमने E को यहां बैठा लिया तो तीसरे पर तो बैठा है एक हमने राइट एंड से बैठा है एक हमने लेप्ट एंड से बैठा है दोनों में से एक केस बिल्कुल सही होगा और एक गलत हो जाएगा ठीक है अब आप देखो इस question में आँगे कह रहा है कि yes sits second to the left of the one who faces e अब ध्यान रखना जो e की तरफ face किया है उसके left second जाना है जो e की तरफ face किया है उसके left second देखो e की तरफ face कौन किया है ये उसके left second जाओ 1 and 2 तो यहाँ पर कौन मिल जाएगा आपको yes मिल जाएगा ठीक है कौन मिल जाएगा f ठीक है yes sits second to the left of one who faces देखो यहाँ पर ध्यान रखो भाई रुको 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 पहले इसको हटा दू फिर बताता हूँ देखो आप question को ध्यान से पढ़िए कह रहा है कि yes sits second to the left of the one who faces e अच्छा जो one who faces e अब यहाँ पर ध्यान रखो one who faces e जो e की तरफ face किया है उसके left second पर कौन बैठेगा तो उसके left second पर बैठेगा yes सही तो जाई रहते है जो e की तरफ face किया है उसके left second पर कौन बैठेगा उसके left second पर बैठेगा yes right और देखो जो ईकी तरफ फेस किया उसके लेप्स किन्ट जाएगा नीचे की तरफ है तो अब लेफ इदर होगा बिल्कुल तो यहां पर पर बैटएगा यहां पर बैठ जाएगा यह अच यह हम यहां भी बना लेते हैं कौन होगा यह होगा ठीक है बेच में तीन होंगे अगर यस को आपने यहां बैठाया है तो 123 यहां पर कौन हो जाएगा ती हो जाएगा ठीक है कौन हो जाएगा यहां बर T हो जाएगा एक लाइन यहाँ पर खीच लेते हैं बीच में तो हमारे लिए ज्यादा सही होगा हम दो केस बना रहे हैं वैसे ठीक है अभी सही है चलो गई ठीक है तो क्वेशन में क्या कह रहा था कि आगे कह रहा है कोईशन में के सिट्स सम्वेर राइट आफ यहम के दा दाहिने के कहीं भी होगा हमें पता नहीं है ठीक है यहम के दाहिने होगा ठीक है यहम के दाहिने होगा अब आगे क्या कह रहा है आगे कह रहा है कि more than three percent more than three person sit between x and t, x और t के बीच में 3 से ज़्यादा लोग होंगे, 3 से ज़्यादा का मतलब वो 4 हो सकता है, 5 हो सकता है, 6 होगा बर 3 से ज़्यादा होगा, किस के किस के बीच में t और x के बीच में, अब ज़रा सोचो, जो case 2 है यहाँ है, तो भई तुम x को कहां बीचाओगे, 1, 2, 3, इधर कहीं तो बैठाने ही सकते, मतलब यह वाला case क्या हो गया, गायब हो गया, अब देखो यहाँ पर t है, तो 1, 2, 3, 4, यहाँ पर आप किस को बीचाओगे, x को, यह बिल्कुल clear हो गया, तो यह data मैं हटाई देता हूँ, फिलाल अगर आप थोड़ा सा पढ़ करके, इस question को करते, तो मुझे नहीं लगता है, कि यह दूसरा case बनाने की जरूरत थी, लेकिन फिर भी, starting में आप ऐसा कर सकते हो, आगे question में क्या कह रहा है, कि F faces the one who immediate neighbor of T, F faces the one who immediate neighbor of T, देखो T का जो पढ़ोसी है, उसकी तरफ face कौन किया है, तो F किया है, तो देखो, जो T का पढ़ोसी है, उसकी तरफ face किसका है, यहम का है, हमने बना लिया, F का है, तो हमने बना लिया, आगे कह रहा है कि Z sits second to the right of y second की बात होती है तो बीच में एक आते हैं बीच में कितने आते हैं अब देखो z और y किसमें होंगे z और y इस वाले में है ठीक है इस वाले में है दूसरे रो में है ठीक है तो बीच में अगर एक आएगा तो y के right second जाना इसका मतलब y को यहां रखो गे तभे उसके right second पर कौन होगा z होगा तो z यहां पर होगा अब बचा कौन है इसमें देखो कौन कौन बचा है भई yes t yes t u u बचा है तो u को आप यहां बना सकते हो ठीक है और u और उसके बाद x y z था तो वो हमने यहां पर बना लिया आगे question में क्या कह रहा है आगे कह रहा है कि the one who faces yel sits third to the left of u third to the left of u देखो one two three और इसके तरफ face कौन किया है yel कौन है yel कह रहा है कि the one who faces yel sits third to the left of u third to the left of u left right में गलती मत करना ही तो गरबोड हो जाएगा d faces yes अब देखो d faces yes है तो d को हमने इदर बना लिया अब यह वाला point आप रख लो ठीक है दो ही तो बचे है यह हम इदर बना लो और उसके right में कहीं k है तो right में यहां आमने k को बना लिया right तो case one विल्कुल correct है पहला question of who having the following faces k तो बताओ भई question भी वहीं से बन रहा है question भी विल्कुल वहीं से बना है कि यह पूछ रहा है यह कह रहा है कि के की तरफ फेस किसका है वाई का है तो answer भी क्या आ जाएगा answer आ गया option d चलिए next question पर आजाओ next question में कह रहा है कि who having the following faces the immediate neighbor of him ठीक है who among the following faces the immediate neighbor of him ठीक है immediate neighbor of young एक फेस किसका है immediate neighbor of you कौन है यह उसकी तरफ face किसका है जड का उसकी तरफ face किसका है जड का तो answer भी क्या बनेगा जड़ बन किया चलो next question पर आजाओ next question में कह रहा है कि four of the following five four of the following five जैसे कह रहा है यह odd one out का question है तो sitting position के according इनका answer बनने वाला इस 5 में से 4 एक समान होंगे, एक कलत हो जाएगा अब देखो T और E की position देखो T और E T और E की position देखो कहा है देखो T यहाँ है और E यहाँ है हम बनाई देते हैं ताकि यहाँ पर कोई problem ना आए फिर U D है Y L U D Y L U D और Y L अभी तक तो बिल्कुल सही जा रहा है जहां रखना, सम में ऐसे ही है E को cross करके लगा रहा हूँ इसको cross करके, इसको cross करके अभी बराबर जा रहा है बिल्कुल देखो आप इस पे आजाओ, फिर है Z E और Z K Z E, Z K में से एक answer होगा Z E देखो Z E आओगे तो ऐसे और Z K आओगे तो ऐसे बनलब answer क्या होगा Z E ही होगा, answer क्या होगा Z E होगा, answer होगा आपका Z E, answer क्या होगा Z E, आपका answer क्या होगया option number D आगया चलो next option पर जाते हैं current की निमलिक्रित में इसे Y के ठीक बाएं और, Y के ठीक बाएं और बैठे बेखती, Y के ठीक बाएं कौन है, Yes है, और इसकी और किसका मुख है, तो D का है, किसका है, तो D का है, तो answer भी क्या आएगा, answer आएगा D, answer क्या आगया, D, option B, यानि D, राइट, चलिए, next question है, कहरा है कि YUM और D के बीच कितने बै हैं, तो यहां बता हुआ, यहां बीच में कितने हैं, तो D, के बीच में, तीन लोग बैठे हैं, कितने बैठे हैं, कितने बैठे हैं, तो तीन यहां पर आया, थ्री answer हो गया, क्या हो गया, answer, 3 है, राइट, चलिए, अब लोग next question कि तरह आ गया है, और next question भी एक छोटा सा sitting arrangement आपको देखने को में रहा है तो जल्दी-जल्दी solve करके answer करना शुरू कर दो ये question भी यहाँ पर दिया गया है चलो शुरू करते हैं भई ठीक है कहना कि 5 person कितने लोग है 5 लोग है इसमें कितने है तो 5 person है भई 5 लोग है वान टू थ्री फोर फाइफ पांच फ्लोर हमने बना लिया राइट कितने फ्लोर बना लिये तो 5 फ्लोर हमने बना लिये है तो पांच फ्लोर पर यह रहते हैं ठीक है आगे कह रहा है कि बिल्डिंग कह रहा है सच आज ग्राउंड फ्लोर इस नमबर वन ठीक है ? विस्टेक हो गया होगा तोि前 स्वाइब और स्वाइब था खाना टॉआ चालो कोईू और स्वाइब चालो टीक है और कैसा क्यों ए यहाँ रछना खोंगे आगे कैसा तो भई देखो A और B के बीच में तीन होगे, पांची है, तो इधर कौन आजाएगा, इधर कौन आजाएगा, देखो, इधर आएगा A और B, यहां भी हो सकता है, A और B, यहां भी हो सकता है, ठीक है, A और B हो सकता है, बीच में तीन फ्लोर है, आगे कहरा है, one of the floor above Y, Y के पर कौन होगा, एक फ्लोर उपर कौन है, X है, अब देखो एक और प्रोब्लम, भई अगर आपने Y को यहां रखा, यहां मालो, Y को आपने यहां रखा, तो X यहां होगा, अगर आपने Y को यहां रखा, तो X यहां होगा, ठीक है, ऐसा हो सकता है, अगर आपने Y को यहां तो एक से आओगा अच्छा जी देखो भाई यहां पर भी पॉस्बिलिटी क्रियेट हो रही है आगे क्या कह रहा है आगे तो कुछ भी नहीं कह रहा है अब बचे कौन है यह भी देख लो फिर एबी एकस वाई और जेड बच गया तो जेड जो बच गया है तो जेड की पॉस है तो क्या जेड बीच में आ सकता है क्या यह भी हमें ध्यान देना होगा कि जेड यहां पर आ सकता है कि नहीं आ सकता है तो अगर एकस को हमने यहां रखा तो वाई इधर हो जाएगा ठीक है एकस को यहां रखा तो वाई इधर हो जाएगा और एकस को इधर रखा तो वाही यहां हो जाएगा x द्याँ देना x live one of the floor above y ठीक है one of the floor above y ठीक है तो अब आप ध्याँ रखना one of the above floor तो यहां का अगर देखो x यहां है y यहां है तब भी z की possibility इधर भी बनेगी ठीक है पॉसिबिलिटी ही possibility है इस पर आंसर देखो बहुत क्लियर नहीं बनने वाला है क्योंकि who am in the following live third floor third floor पर कौन रहता है third floor पर कोई एक नहीं रहता है ठीक है ध्यां रखो यहाँ पर x y z कुछ भी हो सकता है तो answer आएगा can't be determined answer क्या आएगा can't be determined बहुत दिमाग नहीं लगाना है क्योंकि यहाँ पर possibility खूब बनी हुई है आगे question में क्या कह रहा है आगे question change है उस पर a की question था बड़ा simple सा can't be determined आपको answer करना था बहुत समय नहीं देना था उस पर आगे कह रहा है यहाँ पर देखो एक series दी गई है और series में यहाँ पर कह रहा है series देखो कैसी है तो series में series देखो यहाँ पर तो series जो आपको मिल रही है इसमें कह रहा है a है c है f है j है और आगे क्या आएगा वह simple आप समझो a1 होता है c3 है तो आप 2 प्लस हो रहा है प्लस 2 प्लस 3 प्लस 4 प्लस 5 अब प्लस 5 करोगे तो क्या बनेगा o बनेगा मतब j में अगर 5 जोड़ोगे तो o आ जाएगा राइट अच्छा नमबर ही चेक कर लो अब ठीक है 3, 3, 6, 4, 10, 5, 15 15 और 6 कितना हो गया 21 तो last में 21 आएगा बीच में क्या होगा अभी यह नहीं सोचना है ठीक है तो पहले o आएगा last में 21 आएगा पहले o last में 21 ठीक है अच्छा t वाला भी चेकी कर लो आप देखो आप यहाँ पर b है फिर कौन है e है तो यह 2 है और यह 5 है तो plus 3 हो रहा है plus 3, 3 3, 3, 3 2, 3, 5 हो गया राइट 5 और यहाँ पर 4 प्लस हो रहा है 5, 4, 9 अब 5 प्लस हो रहा है 9, 5, 14 और 14, 6 20 तो T ही आएगा भी answer तो वही है यहाँ रखना answer तो वही है चलो next question पर आजाओ देखे next question जो आपको मिट रहा है वो question कौन सा है जो यहाँ पर कुछ decide कर रहा है वहाँ पर कह रहा है कि देखो each of the question below consists of question consists of a question and two statement number one and two के रहाँ गिवन विलो वाहू यू आप यू आप डिसाइड विदर यह देखो अगर आप देखोगे इस question में के रहा है data provided in the statement are sufficient to answer the question reboot the statement and give answer तो भही यह डेटा सफिसेंसी का question होगा जहाँ पर sufficient की बात कर रहा है किसकी बात कर रहा है sufficient की बात कर रहा है तो आप दिसा निर्देश जरूर पड़े ठीक है आप direction को पढ़ना जरूरी है अब देखो यह question इस तरीके से मिल रहा है आखिर यह question ऐसे मिल रहा है सबसे पहले हमें इसके option को समझना होगा अगर आप पहली बार डेटा सफिसेंसी कर रहे हैं तो डेटा सफिसेंसी के option को सबसे पहले समझना है तो सबसे पहले डेटा सफिसेंसी के option को आपको समझना है तो देखो option क्या कह रहा है तो मैं अभी यहां पर देखो तो short में बहुत बड़ा बड़ा लिखा हुआ है देखो ध्यां रखना अगर आप पहली बार कर रहे हैं तो आप एक बार जरूर पढ़ लें इसको कह रहा है कि if the data in statement 1 alone are sufficient to answer the question while the data in statement 2 alone are not sufficient मतलब जो data पहला है अब ध्यां रखो question भी यहीं है तो question भी देखी लो आप देखो यह मालो एक question पूछा गया यह क्या है एक question पूछा गया आपसे ठीक है question का answer देने के लिए आपके पास दो data है data 1 and data 2 मतलब दो statement है मालो statement 1 है और statement 2 है simple आप समझो अगर दो statement है तो आप answer कैसे करोगे देखो ऐसे समझ लो एक आप से question पूछा गया हूँ ठीक है question कोई भी हो सकता data efficiency में जो question मनते हैं वो question जो होंगे वो ज़्यादर question किससे होंगे आप देखो जितने भी topic आपने पढ़े होंगे उसी से रहते हैं reasoning के जैसे मालो coding recording है blood relation direction order ranking sitting arrangement puzzle even puzzle तक का भी question पूछा जाता है इसके लिए मालनो दो अगर data दिया गया वैसे दो से ज्यादा भी मिलते हैं यह ध्यान रखना दो data दिया गया अप देखो इस question का answer देने के लिए आपने पहला data पढ़ा और पहले से answer आ गया फिर आप दूसरे को पढ़ेंगे पहला छोड़ करके तो दूसरे से answer ना है मतलब केवल पहले से answer आ रहा है केवल दूसरे से नहीं आ रहा है तब आप लगा रहे हो option number one only alone one is sufficient but alone second is not sufficient राइट वही वहाँ पर लिखा हुआ था है short में मैं शमझा देता हूँ पहले से answer नहीं आ रहा है दूसरे से आ रहा है option two लगाओगे अब यह option इदर उदर हो सकता है वहाँ पर ध्यां रखना अब यहाँ पर ध्यां रखना आप कसी ने पहले से किया और answer आ गया दूसरे से किया answer आ गया तो यहाँ पर इदर और लगाओगे यह कह रहा है केवल अकेले पहले से answer आ रहा है या केवल अकेले दूसरे से answer आ रहा है पहले data से answer नहीं आया और दूसरे से भी नहीं आया लेकिन जब आप दोनों को मिला करके answer कर रहे हैं तो भी नहीं आया मतलब अकेले अकेले तो answer नहीं आ रहा है दोनों को मिला हो गया साथ में तो भी answer नहीं आये option 4 मतलब neither nor होगा ध्यान रखना इसको क्या बोलेंगे यह है य इंदेर और और यह निदर नौर ठीके यह ना नहीं दया प्हले से यह दूसरी नहीं है लेकिन जब दोनों को मिलाया तो अंसर यहां दोनों को OUR तो अंसर यहां आ नहीं है तब आप option 5 में ज्यादा तरीय देता है बट यह दर उधा जा सकता है यहां पर यागा बोथ one and two together are sufficient but alone is not sufficient ये भी आपको ध्यान रखना है तो देखो भाई question यही था ठीक है? question यही था और data वही है मैं एक बार पढ़ लेता हूँ जिस sequence में मैंने बताया उसी sequence में दिया है कि नहीं दिया है पहला वाले में देखो यहाँ पर कहरा है alone one sufficient कहरा alone one sufficient तो यह तो ठीक है ठीक है? इसमें वही होगा पहले से answer आएगा दूसरे से नहीं आएगा यह option लगाओ कि आप दूसरे में देखो alone two sufficient अब alone first not sufficient होगा तो पहले से answer नहीं आएगा दूसरे से आएगा तीसरे में देखो if data either one alone two ठीक है? तो यह पहले से भी आएगा और दूसरे से भी आएगा यहाँ पर इदर और लगाओ अकेले अकेले आएगा answer देहां रखना यहाँ पर together not sufficient राइट? together not sufficient तो भई यह कह रहा है कि दो को पहले से answer नहीं आएगा दूसरे से भी नहीं लेकिन together are necessary to answer the question राइट? यह आपको ध्यान रखना है अब यह पहला question है तो पहले question का answer आप लोग दे दो जल्दी से ठीक है? पहले question का answer आप लोग दे दो जल्दी से राइट? चलो भई चलिए चलो ट्राइगर लेते हैं जल्दी से चलो ठीक है देखो पहले वाले data को आप चेक करोगे सबसे पहले पहले वाले data में यह क्या कह रहा है? कह रहा है कि there are only two person there are only two person there are only two person sit between sahil and gita अब पहले तो यह पढ़ लो question तो पढ़ लो question में कुछ data दिया है कह रहा है who sits immediate left of rabhi यह कह रहा है कि rabhi के तुरंत बाएं कौन बैठा है बट कुछ बाते और बोड़ रहा है कह रहा है कि who is sitting in row वो एक row में बैठा है all the person who are sitting in a row facing north तो भई सबका face किदर नौर्थ है चलो ठीक है मैंने left भी ठीक ही लिखा था ठीक है? तो rabhi के immediate left immediate left के मतलब तुरंत बाएं ठीक है? question में कह रहा है कि there are only two person sit between sahil and gita ठीक है? साहिल और gita के बीच में कितने है? दो लोग है ठीक है बई साहिल और gita के बीच में कितने है? दो है तो माल लो यह साहिल है और यह गीता है तो इनके बीच में कितने होंगे? दो होंगे ठीक है तो एक दो ठीक है? ऐसा भी हो सकता है कि गीता इधर हो और साहिल इधर हो बीच में दो ही लोग होंगे चलो ठीक है साहिल और gita more than three person sit to the left of gita अब कह रहा है कि गीता के left में तीन से ज्यादा लोग है अब ऐसा देखो इसमें तो रभी आया ही नहीं तो पहले से तो आंसर नहीं आएगा कि मुल पहले से आंसर नहीं आएगा यह ऐसे भी आप पढ़के बता सकते हो not more than not more than eight person can sit in a row एक रो में आठ से ज्यादा लोग नहीं है रभी sits second to the left of साहिल दिया sits six place away from गीता बट यहाँ पर ध्यान रखो रभी के इमेडिल left का पता नहीं कर पाओ गया तो इससे भी आंसर नहीं आएगा दोनों को मिला करके ही चेक कर लो अगर आंसर नहीं आया तो option d लगा देना अगर आंसर आ गया तो option e लगा देना देखो आप यह condition बन रही थी बट इसमें बोला गया है कि गीता के left में इसमें बोला गया गीता के left में कितने हैं more than three हैं तो देखो one, two, three एका दौर बना लेते हैं तो ज़्यादा हो गए तीन से ज़्यादा है अभी और भी बन सकता है अब पहला वाली condition अभी दूसरी वाली जोड़ दो not more than eight देखो आठ से ज़्यादा नहीं होंगे अभी कितने हो रहे हैं यहां पर एक, दो, तीन, चार और पांच एट आगया ठीक है यहां पर कहरा है not more than eight आगे क्या कहरा है रभी सेट सेकेंड तो दे लेफ्ट ओफ साहिल सेकेंड तो दे लेफ्ट ओफ साहिल अब सेकेंड तो दे लेफ्ट ओफ साहिल कर रहा है तो यहां पर कौन आगया रभी second to the left of साहिल ठीक है आगे क्या खहरा है कहां गया left of साहिल कहरा है कि दिया sits six place away from गीता six place away from गीता अब six place away from गीता करोगे पहले मैं इसी को बना रहा हूँ इधर तो नहीं ले जाओगे 8 से ज़्यादा हो जाएंगे 1, 2, 3, 4, 5, 6 कौन हो जाएगा यहां पर दिया यह यहां तो अंसर आ रहा भी ठीक है अब देखो कितने होई 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 7 आ रहे not more than 8 condition पूरी फिल फिल है और इसके left में भी दिया आ रही है इससे तो अंसर आ रहा है अग लेकिन यह वाली condition दिया रखो आप देखो यहां पर क्या है यहां पर कह रहा है कि साहिल के Ravi sits second to the left of साहिल Ravi sits second to the left of साहिल ठीक है 1, 2, यहां पर किसको रखो गया Ravi Ravi sits second to the left of साहिल डिया sits 6th place away from गीता 1, 2, 3, 4, 5, 6 पर रख सकते हो आप देखो 8 हा रहे है क्या 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 तो not more than 8 बोला है more than 8 नहीं होना चाहिए बट यहाँ पर भी रवी के लेफ्ट में आ रहा है कोई यह confirm है अब यह मत कहना कि कौन आ रहा है घीता का बोला है भाई है आप ठीक है क्या बोला है गीता और गीता दिया 6th place away from गीता 6th place away from गीता है गीता से अगर 6th place आवे जाओगे तो यह condition फुल्फिल नहीं हो पाएगा मतलब यह condition नहीं है चलो इससे तो answer आ रहा है answer आएगा इस वाले से पहले वाले case से answer आ रहा है दूसरे वाले case से answer नहीं आएगा तो पहले वाले case से answer आ रहा है इसका मतलब आंसर क्या लगाओगे आंसर आप 5 लगाओगे ठीक है मतलब दोनों को इंडी विज्वली चेक करने पर आंसर तो नहीं आ रहा है बड़ दोनों को मिलाने से आंसर आ रहा है देखो इसी तरीके के क्वेशन आपको कुछ और मिल रहे हैं ठीक है जो आप ट्राइब करोगे और ला में करते हो जैजिए जो कुष्टन आपको मिल रहा है यह जी को Extension आपका Mislāniair хоч और भी पर सेवंफ सेवंफ रोहां उद्यवेटए favourite on powkem ऑफ डिख्वंई साव left in of the arrangement अब यहांप ध्यां रखने के रहे हैं कि which of the following is fifth to the left of seventh देखो fifth to the left of seventh from the left and तो जब left left की बात कर रहा है तो ध्याँ रखना left left क्या हो जाता है minus left left minus हो जाएगा यह आपको याद रखना है left left minus होगा right right क्या होगा minus होगा left right क्या होगा plus होगा right left क्या होगा प्लस होगा तो देखो लेफ्ट लेफ्ट है माइनस करना क्या माइनस करोगे 7-5 कर दो अब 7-5 करोगे तो कितना आएगा तो आएगा 2 कितना आएगा 2 काउंट किदर से करना है तो लेफ्ट से ही करना है लेफ्ट से 2 काउंट कर लो आंसर आजाएगा ठीक है लेफ् किसे ना रहा है वहीत का लों का लोग लेट यह न तो काूंट करो आंसर आइगा फाइव फाइव आप्षण में यह तो नवापदीज आपका क्या हो जाएगा आनसर वह हो यह कितना है 17 हमने भी जल्दबाजी में 7 पढ़ लिया ध्यान रखो नहीं देव मिश्टेक हो जाए अभी देखो 17 था यह राइट कितना जागा है 12 किदर से काउंट करना है लेफ्ट से ट्रैल काउंट करना मैं भी सोच रहा है इतना आसान से कैसे देखा देखो कितना काउंट कर ए बन रहा है यानि डी बनेगा यहां पर आंसर ठीक है तो इस तरीके के कोईशन को आप ट्राइ करना है ठीक है इस तरीके कोईशन को आपको ट्राइ करना है और यह देखो एक सिंपल सा सेटिंग अरेजमेंट है ठीक है जो जिस तरीके का सेटिंग अरेजमेंट में करा आप देखो इस तरीके के question जो है exam में पूछे जाते हैं so next class मिलते हैं so thank you class thank you so much अगर आपको यह अच्छा लग रहा है तो please इसको share करिए like करिए subscribe करिए thank you class